नमस्कार दोस्तों, ये है hero की splendor plus I three S B S six दो हज़ार इक्कीस मॉडल। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Hero Splendor plus I three S model अगर आप loan और फाइनेंस कराते हैं तो आपको कम से कम कितनी डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी और इसके लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहेगा। अगर आप इसको एक साल, डेढ़ साल, दो साल और तीन साल के लिए फाइनेंस कराते हैं तो आपकी जो मंथली Emi है वो कितनी आएगी, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखना। splender plus में पाँच वेरियंट आते हैं और ये splender plus का I three S model है जो कि टॉप मॉडल से एक मॉडल नीचे है और इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो तिरासी हज़ार पचास रुपये है। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom की। तो अब बात करते हैं इसके ग्यारह महीने Emi प्रोसेस के बारे में। अगर आप इसके लिए सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की डाउन पेमेंट करते हो तो आपका जो loan अमाउंट है वो छियासठ हज़ार इक्यावन रुपये का रहेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट ग्यारह परसेंट का रहेगा। अगर आप इसको ग्यारह महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो सात हज़ार पाँच सौ इक्कीस की Emi आएंगी ग्यारह और इसका जो टोटल ओवरऑल कॉस्ट है विद इंटरेस्ट के साथ निन्यानवे हज़ार छः सौ बीस रुपये की आएगी। तो अब बात कर लेते हैं इसकी सत्रह महीने लगभग डेढ़ साल के लिए अगर आप इसको फाइनेंस कराते हैं तो आपका जो डाउन पेमेंट है वो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का रहेगा। loan अमाउंट छियासठ हज़ार इक्यावन रुपये का रहेगा। और अगर आप इसको सत्रह महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये की सत्रह Emi आएंगी और ये बाइक आपको विद इंटरेस्ट के साथ सत्रह महीने के साथ लगभग मिल जाएगी एक लाख चार हज़ार दो सौ नौ रुपये की। अब बात कर लेते हैं इसके दो साल Emi प्रोसेस के बारे में। अगर आप इसको तेईस महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो आपकी जो डाउन पेमेंट है वो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की रहेगी। loan अमाउंट छियासठ हज़ार इक्यावन रुपये का रहेगा। अगर आप इसको तेईस महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं, loan पर लेते हैं, तो आपकी जो Emi है वो तीन हज़ार नौ सौ रुपये की आएगी और ये बाइक आपको तेईस महीने के लिए विद इंटरेस्ट के साथ लगभग पड़ जाएगी एक लाख छः हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये की। तो अब बात करते हैं इसके तीन साल Emi प्रोसेस के बारे में। अगर आप इसको पैंतीस महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं, loan पर लेते हैं, तो आपकी जो डाउन पेमेंट है वो सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की रहेगी। loan अमाउंट छियासठ हज़ार इक्यावन रुपये का रहेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट भी सेम रहेगा ग्यारह परसेंट का। और 35 महीने फाइनेंस कराने के बाद, loan पर लेने के बाद इसकी जो Emi है वो दो हज़ार आठ सौ बारह रुपये की निकल के आएगी। और ये बाइक 35 महीने फाइनेंस कराने के बाद इसकी जो टोटल कॉस्ट आएगी एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके loan के डॉक्यूमेंट बता देता हूं कि इस बाइक को loan पर लेने के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपके पास एक Aadhaar card, PAN card, bank की पासबुक और बैंक की चेकबुक होना ज़रूरी है। अगर आपके पास पासबुक नहीं है तो आप चेकबुक से भी काम चला सकते हैं और आपके पास वोटर आईडी कार्ड या फिर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना ज़रूरी है। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच जाए सबसे पहले आपके पास। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।